Hello so welcome back guys, आप सभी का फिर से स्वागत है मेरे चैनल पे। तो आज हम बात करने वाले हैं अल्तार बूस्ट के ऊपर, ठीक है। ये मेरा अल्तार है, इसका बूस्ट चेकआउट कर सकते हो आप कि ये 38% आर्मी अटैक और 38% आर्मी डिफेंस और आर्मी की एचपी भी 38% है, प्लस में इंक्रीज आर्मी ट्रैवल स्पीड, ठीक है। और यहाँ आप ऊपर देख सकते हो लिखा altar boost activated when capture leader are executed, ठीक है, ये इतना लिखा हुआ है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, जस्ट यहाँ से देख लो क्या बताना चाहते हैं, ठीक है। अगर लेवल 25 पे हैं तो ये कुछ बूस्ट इतना दिखा रहा है, लेवल 24 पे इतना इतना जो भी है वो देख लो अपने लेवल के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि मतलब आर्मी अटैक वगैरह कितना है, कितना डिफेंस है, कितना, वो सारा कुछ दिख रहा है। और ये एक्टिव कब होगा, जब आपने लीडर जो कैप्चर किया है उसको एग्जीक्यूट कर लेंगे तब ये एक्टिव हो जाएगा। तो देख सकते हो ये क्या लिख रहा है कि execute a leaders grant are twenty four hours boost, execute more leaders to extend boost duration. तो ये क्या कह रहा है, जो आप एक लीडर को एग्जीक्यूट करते हो तो वो ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए बूस्ट को एक्टिव करता है, ठीक है। अगर आप और लीडर को एग्जीक्यूट करते हो तो ये टाइम पीरियड बढ़ जाता है। तो उसका कहने का मतलब ये है। तो यार जस्ट मैं ये बता देता हूँ आपको, करके दिखाऊंगा सारा कुछ, क्योंकि मेरे पास जस्ट दो लीडर है एग्जीक्यूट करने के। तो ये किंगडम 836 और 836 का है। फिर अराउंड दो घंटे बाद एक किंगडम, किंगडम 882 का हो जाएगा और सेवन आवर्स बाद तो एक मेरे किंगडम का ही है, इक्कीस घंटे का टाइम उसका, ठीक है। तो अब ये मैं इसको करने वाला हूँ, उससे पहले मैं कुछ बता दूँ कि जस्ट ये जो अब मतलब एक दो कुछ ऐसे प्लेयर्स भी हैं जो मतलब जिन्होंने इन्फार्मरी नहीं बना रखी बिल्कुल ही, ठीक है, एक या दो इन्फार्मरी बना रखी, बाकी सारे मैनर्स लगा रखे हैं। तो हाँ ये बढ़िया है, चलो ये तुम्हारा जो ट्रेनिंग स्पीड है ये गॉड लेवल का होगा, मतलब बहुत बढ़िया, क्योंकि जस्ट मैं बता सकता हूँ जैसे यहाँ हम्म, कितना है, तो मान लो दो बना दिया तो ये कितना चार, चार आठ चार बारह तेरह बिल्डिंग हो जाएगी, ठीक है। अरे दो चार छः दो आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह बिल्डिंग, हाँ वही तेरह चौदह बिल्डिंग हो जाएंगी। तो अराउंड ये तीन सौ परसेंट तक का बूस्ट इसमें मिल जाएगा पंद्रह बिल्डिंग बनाते हो तो। तो यार आपको पता क्या करना है, पहले तो आप ट्रूप्स ट्रेंड करते हो, हाँ जी ठीक है। पहली बात आपको लेवल ट्वेंटी फाइव सारा कर लेना है, पहले ट्रेनिंग नहीं करनी, पहले ट्रूप्स बनाना मत गाइस, ठीक है। टी थ्री टी टू मतलब नॉर्मली बनाना थोड़ा बहुत। और पहले तो आपको सबको लेवल ट्वेंटी फाइव अगर आप कर लेते हो तो आपको एक एक्स्ट्रा बूस्ट बहुत हो जाएगा आपके पास, ठीक है। क्योंकि यहाँ आप जस्ट चेकआउट कर सकते हो चार परसेंट एक्स्ट्रा होता है चौबीस के बाद, ठीक है, और उसके बाद आर्मी अटैक मिल जाता है। तो आप अगर लेवल ट्वेंटी फाइव करने का वेट कर सकते हो ना तो लेवल ट्वेंटी फाइव पहले सारे मैनर को करो, उसके बाद एक बार ट्रूप बूस्ट लगाओ, जितने रिसोर्स मतलब वो स्पीड अप्स वगैरह बचे होंगे लगा देना, ठीक है। बाकी जैम्स भी लगा देना, बट बूस्ट कर लेना एक ही बार, जो कि अराउंड मिलियन ट्रूप्स कर हो जाएंगे आपके, या जितने ज़्यादा बना लो बेटर है। और जिस किंगडम में मैं हूँ, अगर इस किंगडम में हो आप, आपके, आपके पास वन मिलियन ट्रूप्स प्लस कर गए हैं, टी थ्री भी कह रहा हूँ, तो आप विदाउट शील्ड के रह सकते हो, बट आपको एंटी स्काउट लगा के रखना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपके पास एक ही मैनर है तो यार देख लो, एक मैनर से एक ये इन्फार्मरी से काम शायद नहीं चलेगा आपका। मिनिमम तो आपके दो लाख के अराउंड होने चाहिए, मतलब इन्फार्मरी कैपेसिटी दो लाख, ढाई लाख, तीन लाख, ठीक है। दो लाख भी है तो ठीक ठाक ही है, क्योंकि यार जस्ट कोई अगर सिंगल अटैक करता है तो अराउंड एक डेढ़ लाख तो आपका लॉस होता ही होता है। पहली बात तो ये होता है वॉल की एचपी वगैरह में थोड़ा लग जाता है, बाकी लॉस होता है। तो उस लॉस को कवर करने के लिए आपके इन्फार्मरी में आएगा, ठीक है, इन्फार्मरी में आएगा तो उसके बाद में आपको हील कर सकते हो। अब मेरा ही देख सकते हो इस के वी के में कितना नुकसान हुआ है, मेरा अराउंड तीन लाख आर्मी मेरी टी फोर डेड हो गई, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हो five point one point thirty five million troops है मेरे पास, मतलब इक्यावन लाख पैंतीस हज़ार दो सौ पचहत्तर ट्रूप्स है। तीन लाख के अराउंड मेरी एक्सपायर हो गई है, मतलब मर गई, जिसका बदले मुझे माइट कितना लॉस हुआ, दस ग्यारह बारह तेरह मिलियन माइट मेरी लॉस हो गई, ठीक है। तो तीन लाख आर्मी मेरी वेस्ट हुई है, मतलब किलो की। वही था, इस बार मैंने अटैकिंग बेस को सिलेक्ट किया था और I think के मज़े भी आए थे के वी के में। जो देख रहा था ना जस्ट पूछना उस पर फोर्ट पे कितने मज़े किए थे मैंने, सबको कंफ्यूज कर रहा था फोर्ट कैप्चर करने के लिए मैं तो, और उसी कन्फ्यूज़न में मैंने पॉइंट्स अर्न किए, अपने गिल्ड का सोलो पॉइंट्स मैंने अचीव कर लिया। फिर उसके बाद अपना किंगडम के मतलब हायर गिल्ड में चला गया, क्योंकि मुझे हील करने के लिए बहुत रिसोर्स चाहिए था, अराउंड 200 मिलियन ईच रिसोर्स लगे मेरे हील करने में। स्पीड अप्स तो मेरे पास बहुत है, देख सकते हो जस्ट, तो उनका इस्तेमाल करके मैंने मतलब टाइम वेस्ट नहीं किया, मैंने इनका इस्तेमाल किया। ये देख सकते हो अभी भी कितने मेरे पास बचे हुए हैं, तो इन सब का इस्तेमाल किया। बाकी रिसोर्स बहुत मिल गए मुझे वहाँ से, बस ये था और नहीं मिल पाया, जो कि और का नुकसान हो गया मेरा थोड़ा, मतलब बैग से लग गया, ऐसी कोई बात नहीं है। तो यही बात है भाई, अगर आपके पास मैनर्स है सिर्फ, तो यार पहले आप तो यार शील्ड में रहो जब तक आपके ट्रूप्स मिलियन क्रॉस नहीं कर जाते, ठीक है। उसके बाद आप ये नहीं कि एक ही ट्रूप्स को मिलियन करो, नहीं, चार चार लाख बना दो, कुछ भी फ्रंट लाइन में इन्फेंट्री अरेंज, बाकी तीन तीन लाख दूसरे बना दो। तो उसके बाद आप एंटी स्काउट करके इसमें रह सकते हो जिस किंगडम में मैं हूँ, क्योंकि इसमें ज़्यादा बड़े प्लेयर्स I think के नहीं है इतने, ठीक है। आप मेरी रैंकिंग देख सकते हो अराउंड जबकि सेवेंटी सेवन रैंकिंग है मेरी, ठीक है। तो ये था। अब चलो मैं दिखा देता हूँ आर्मी को, मतलब ये लीडर को एग्जीक्यूट करके, ठीक है। अब आप ये देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा। मेरी वॉइस तो बड़ी ठीक नहीं आ रही। तो जैसा कि मैं दोबारा एक बार अल्तार दिखा देता हूँ आपको क्या चल रहा है अल्तार में मेरे। Thirty eight thirty eight thirty eight twenty one, ठीक है। अब जस्ट, और ये एक्टिव नहीं है, यहाँ सब कुछ देख सकते हो आप। मैं अब ये भी बताऊँगा अल्तार को बूस्ट करने के लिए मतलब कुछ रिसोर्स रिसर्च करना पड़ता है। मैंने एक को एग्जीक्यूट कर दिया, ठीक है। तो यहाँ मेरा नाम आ गया, जस्ट चेकआउट कर सकते हो। यहाँ देख सकते हो मेरा नाम lord hero the execute eight thirty six, मतलब जो भी था लीडर है। अब यहाँ हम अल्तार पे जाते देखते हैं क्या होता है। तो ये देख सकते हो यहाँ बूस्ट स्टार्ट हो चुका है, एक दिन, एक दिन के लिए है। तो यार अब तक ये वन डेज ही दिखा रहा है, ठीक है। और बाकी इसमें कुछ वो नहीं हो रखा, इंक्रीजिंग नहीं हुआ, ठीक है, आर्मी अटैक वगैरह जो भी है। तो इसके लिए क्या करना होता है ना कि हमें रिसर्च, कुछ रिसर्च कंप्लीट करना पड़ता है, ठीक है। अब जस्ट मैं एक को और एग्जीक्यूट कर देता हूँ, ठीक है। जस्ट ये भी एग्जीक्यूट मैं कर दे रहा हूँ जस्ट, ठीक है। तो मैंने एग्जीक्यूट कर दिया इसको भी। तो अब जस्ट हम देख लेते हैं कितने टाइम का हमारे पास बचा हुआ, ठीक है। तो अब ये दो दिन लिखा हुआ है आपके सामने सारा कुछ, दो दिन। मेरा आर्मी अटैक बढ़ गया, डिफेंस बढ़ गया और एचपी बढ़ गई, ठीक है। ट्रैवल स्पीड भी बढ़ गया मेरा, ऊपर मेरा नाम भी देख सकते हो आप दो दिन के लिए, ठीक है। तो अब मेरे पास तो यार थोड़ा मतलब अटैक वगैरह इंक्रीज हो गया, तो अब मैं चाहूँ तो किंगडम में अटैक वगैरह कितने भी कर सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। बट मैंने यार के में इतना अटैक किया, अराउंड मैंने कितने तीन मिलियन किल्स ले लिए थे मैंने वैसे तो, चलो ठीक है, तीन मिलियन किल्स ले लिए थे। बाकी मेरे नुकसान बहुत हो गया यार, क्योंकि ये था ना, चलो कुछ नहीं, बाकी क्या बताएं। तो यार जो भी मैं कह रहा हूँ यार, अभी भी यार ज्वाइन कर लो इस गिल्ड को यार, अभी तक एक भी बड़े प्लेयर्स नहीं आए हो आप देख सकते हो इस गिल्ड में मैं ही एक बड़ा प्लेयर हूँ, बाकी छोटे छोटे ये मेरे हिसाब से तो, क्योंकि यार टी फोर तो सिर्फ मेरे पास ही मिनिमम टी फोर प्लेयर्स तो चाहिए ना यार, आठ दस दस बारह टी फोर प्लेयर आएंगे तो थोड़ा हंगामा भी करेंगे। तो यार जल्दी जल्दी इस गिल्ड को ज्वाइन कर लो। बाकी आप देख सकते हो यहाँ पे बूस्ट हमें मिल गया अच्छा खासा, ठीक है। और जो भी इस गिल्ड में है ना गाइस, अगर गिल्ड फेस्ट आप कर रहे हो इसी गिल्ड में नहीं, अगर कोई छोटे गिल्ड में है मतलब जिसका स्टार्टिंग गिल्ड है, तो वो क्या करेंगे इसमें, बस जस्ट वेट, मेरा एनर्जी स्टोर हो चुका है, मेरे पास दो तीन दिन से खेलने का टाइम नहीं मिल रहा मुझे, इसकी वजह से मैं वीडियो नहीं बना पा रहा। मैं वीडियो बनाने वाला था, ठीक है। ये जो नया इवेंट आया मैं इसके ऊपर भी वीडियो बनाने वाला था, फिर मैंने नहीं बनाया। अभी मेरे पास खेलने का टाइम बहुत कम मिलता है। तो देखो यार, तुम्हें गिल्ड फेस्ट में जस्ट क्या करना है मैं जस्ट बता देता हूँ। ये नहीं कि यार खेलो ही मत, ज़रूरी नहीं है। जस्ट यहाँ देख सकते हो रिसोर्स गैदरिंग वाला आप कर सकते हो। इतना रिसोर्स अगर गैदर, तीन दिन का टाइम मिलता है आपके पास, इतना नहीं कर सकते तो छोटा ले सकते हो आप, ठीक है। फूड बहुत जल्दी फास्टली गैदर होता है, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद हम चलते हैं, तो ये देख सकते हो आप क्लोजम बैटल कर सकते हो, ठीक है। एक पाँच तो आपको मिल ही जाता है, ठीक है, और ढाई सौ जेम्स लगाओगे तो पाँच और मिल जाएगा।
नहीं तो अगले दिन का आपको वेट करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद ये चले आते हैं, तो इसमें बिल्डिंग से माइट चौबीस हज़ार इंक्रीज़ करनी है, मतलब जो भी है, तो ये ये सभी आप छोटी छोटी चीज़ें आप इंक्रीज़ मतलब यूज़ कर सकते हो, ठीक है। इसकी बात करें तो रिसर्च से छः सौ मतलब छः लाख करने पड़ेंगे आपको। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आप इसमें कर सकते हो। अगर सेवेंटी एट तो गोल्ड देख सकते हो कितना कम गोल्ड बाय गैदर करना है, छः लाख पच्चीस हज़ार बस। तो ये देख सकते हो आप। बाकी मेनली अगर आपके पास गिल्ड कोट्स है तो आप ये कर सकते हो। मैं पहले यही करता था जब मैं थोड़ा छोटा था, अराउंड एक डेढ़ लाख की मेरी पावर थी, तब मैं यही करता था, मैं ज़्यादा कुछ नहीं करता था, ये करता था, नहीं तो गैदर वाला करता था। और हेल्प भाई देखो चालीस हेल्प देने, ठीक है। अब हमें फेक हेल्प देने कैसे, जस्ट मान लो किसी ने भी स्टार्ट कर दिया, ठीक है, कि भाई मेरे को फेक हेल्प चाहिए सेवेंटी एटी जो भी थे, तो उसके लिए यार अदर प्लेयर क्या हेल्प करोगे उसकी पता है, जस्ट कोई बिल्डिंग यहाँ करना, अपग्रेड पे लगा देना, ठीक है, क्लिक कर देना, अब वो अपग्रेड पे लग जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ से आप हेल्प पे क्लिक कर देते हो, हेल्प पे क्लिक करना, फिर देखना कितने लोगों ने हेल्प कर दिया, हेल्प कर दिया, फिर उसको कैंसिल कर देना, अपग्रेड होती हुई बिल्डिंग को कैंसिल कर देना, फिर दोबारा अपग्रेड पे लगाना, फिर हेल्प मांग लेना, फिर हेल्प उस बंदे ने कर दी है तो ठीक है, कर दी तो फिर कैंसिल करो, फिर दोबारा कंस्ट्रक्शन पे लगाओ, या रिसर्च रिसर्च का फेक हेल्प दे दो, रिसर्च का लगाओ, जैसे उस बंदे ने कर दिया जिसको ज़रूरत है फिर कैंसिल कर दो, ठीक है। तो ऐसे करोगे ना तो यार सामने वाले को हेल्प मिल जाएगा। और मेरे से भाई मैं इसलिए नहीं कर पाया क्योंकि आप मेरा कंस्ट्रक्शन अभी कुछ मतलब कल बोला था एक बंदे ने, तो मेरा कंस्ट्रक्शन अभी तो तीन दिन देख सकते हो, चार दिन कल दिखा रहा था जब उसने मांगा था, और मेरे पास मैं इतना टाइम नहीं था कि मैं लाइव रह सकूँ, लाइव कह रहा हूँ जो भी है गेम खेलने का, तो वही था, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना यार, गिल्ड फेस्ट है यार थोड़े थोड़े, मैं ये नहीं कह रहा इस बार तो मैं कोई जोर नहीं डाल रहा किसी के ऊपर, जितने मर्जी पॉइंट ले लो कोई दिक्कत नहीं, बट मैक्सिमम यार पॉइंट्स तो लो कम से कम यार, इतने छोटे ही प्लेयर हो तो थोड़े बहुत तो पॉइंट्स ले सकते हो। और यार जल्दी यार बहुत छोटे छोटे प्लेयर हैं इसमें यार, देख सकते हो आप ज्वाइन हो गए, मैंने कुछ नहीं लगा रखा था, ये देखना क्या है, मिलियन भी नहीं जा रहे यार ये कुछ बंदों के। तो मैंने कहा था दो दिन में, मतलब आज तक का डेट डाला था कि टेन मिलियन क्रॉस हो जाए, बाकी कोई नहीं, मैं कल देखता हूँ जो टेन मिलियन मिलियन से नीचे होंगे, इनएक्टिव प्लेयर होंगे, उनको मैं हटा दूंगा इस किंगडम से, सीधी सी बात है। और यार बड़े बड़े प्लेयर्स आप कह रहे हो ज्वाइन करने की, यार ज्वाइन नहीं कर रहे, एक बंदा वन बिलियन वाला और फिर फाइव थर्टी सिक्स मिलियन वाला था, वो भी कह रहा था, बट यार आए नहीं यार, ज्वाइन तो कर लो कम से कम यार सारे। तो ठीक है यार, फिर वीडियो लंबी हो रही है तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, ठीक है गाइस। हाँ, बाद में बताऊंगा मैं कुछ और ख़ास टिप्स इसके सोच रखे मैंने। और हाँ, प्रिंस ब्लॉग्स ने क्या कहा था मुझे, वो जो मैंने पीडीएफ दिखाया था ना, all type of rally trap का पीडीएफ दिखाया था जो मैंने, उस पीडीएफ के बारे में जस्ट बताऊंगा। अभी थोड़ा फ्री होने दो, अभी मैं दो तीन दिन और फ्री नहीं हूँ, ठीक है। जस्ट मैं फ्री होते ही उसके ऊपर ही वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो फिर ठीक है यार गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय।